Medicinal use of the microorganisms. तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो है काफ़ी सारी मेडिसिन्स को प्रिपेयर करने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। जैसे कि जब आप बीमार हो जाते हैं तो जो डॉक्टर है वो आपको क्या कहते हैं, वो आपको एंटीबायोटिक की टेबलेट जो है वो प्रिस्क्राइब करते हैं, आपको देते हैं, वो चाहे कैप्सूल की फॉर्म में हो या फिर वो इंजेक्शन की फॉर्म में हो। और ज़्यादातर एक बहुत ही मोस्ट कॉमन एंटीबायोटिक टैबलेट है जो कि ज़्यादातर दिया जाता है, तो that name is the penicillin. तो आपको पेनिसिलिन का नाम याद रखना है। और जो सोर्स होता है इस मेडिसिन का, that is also a micro organism, मतलब ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के द्वारा ही बनाई जाती है। तो ये इस मेडिसिन का बेसिक वर्क क्या होता है कि ये किल करता है या फिर स्टॉप कर देता है जो ग्रोथ होती है आपकी, मतलब जो भी डिजीज़ कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है जिसकी वजह से आपको बीमारी हो रही है, ये उन माइक्रो जो आपके गंदे वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है ये उनको किल कर देता है, मार देता है या फिर उनकी ग्रोथ को वहीं पर स्टॉप कर देता है। और इस तरह की जो मेडिसिन्स होती है जो कि जो आपके हार्मफुल बैक्टीरियाज होते हैं या कोई भी micro organisms, harmful micro organisms की ग्रोथ को या तो किल कर देते हैं या फिर वो स्टॉप कर देते हैं, तो उन्हीं मेडिसिन्स को हम कहते हैं antibiotic. Okay, so these day a number of the antibiotic are being produce from a bacteria and fungi. तो अगर हम बात करते हैं तो आजकल जो है क्योंकि हम इतना ज़्यादा एडवांस हो रहे हैं, सो अगर हम बात करते हैं एंटीबायोटिक की तो बहुत सारी जो एंटीबायोटिक्स है, नई नई एंटीबायोटिक्स नाउ डे जो है वो प्रोड्यूस हो रही है, बन रही है। तो वो किसकी हेल्प से बन रही है? These are form और अब produce from the bacteria and fungi. तो जो आपके फंगाई है या बैक्टीरिया है उनकी हेल्प से क्या हो रही है, बहुत सारी एंटीबायोटिक नाउ डेज बन रही है। आप यहाँ पर कुछ एग्जांपल्स वर गिवन जो आप याद कर सकते हो, that is the streptomycin. जो स्ट्रेप्टोमाइसिन है ये भी एक तरह का एंटीबायोटिक है। टेरा, टेट्रासाइक्लिन, टेट्रासाइक्लिन भी एक एंटीबायोटिक है, एंड इराथ्रोमाइसिन। तो आप ये तीनों नाम याद रख सकते हो। It is the streptomycin, tetracycline, erythromycin and penicillin जो है ये बहुत ही ज़्यादा कॉमनली यूज़ होता था पहले, तो हर कोई जो है वो ज़्यादातर पेनिसिलिन ही प्रोवाइड करता था, बोल देता था। अगर हम बात करते हैं लुइस पाश्चर की, तो लुइस पाश्चर ने फर्मेंटेशन का जो प्रोसेस था उसको डिस्कवर किया था 1857 में। Now we will proceed. तो हमने देखा था कि जो आपकी तीनों दवाइयाँ थी बेसिकली स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन और, और erythromycin, these were the antibiotics. तो वो एंटीबायोटिक्स थी जो कि फंगाई और बैक्टीरिया की वजह से उनकी हेल्प से बनी थी। अब ये जो एंटीबायोटिक्स होती है ये मैन्युफैक्चर होती है। अब ये बनती कैसे है? ये कुछ स्पेसिफिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के ऊपर क्या किया जाता है, ग्रो कराया जाता है। मतलब we can say it as कि यहाँ पे ये क्या करते थे, ये एक तरीके से ना कल्चर कराते थे यहाँ पर।
मतलब जैसे आपके कोई भी बैक्टीरिया कॉजिंग डिजीजेस है या कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है आपका कोई भी डिजीजेस कॉज कर रहा है, तो अगर आप वहाँ पर क्या करते हो, आप कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो है, तो अगर उस कल्चर में आप क्या करते हो, कोई भी एंटीबायोटिक की टैबलेट डाल के देखोगे, so you will get to know कि वो जो आपका डिजीज़ है वो क्योर हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। सो, यहाँ पर क्या किया गया था, जो आपके साइंटिस्ट थे, you can see over here कि जो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग थे, इन्होंने 1929 में क्या किया था, इन्होंने एक वर्क किया था on a culture of diseases causing bacteria. मतलब जो डिजीज़ कॉज करते हैं, बढ़ाते हैं, वो ऐसे बैक्टीरियाज इन्होंने कल्चर किए थे। और उसके बाद इन्होंने क्या फाइंड आउट किया था कि उसके अंदर ना कुछ लिटिल पॉर्स थे। मतलब अगर आपने यहाँ पर कल्चर करवाया है उन, तो यहाँ पर क्या है, ये डिजीज़ कॉजिंग जो आपके bacteria, these were the diseases causing bacteria. तो यहाँ पर इनको क्या दिखा था, इन्हें यहाँ पर ग्रीन मोल्ड दिखा था। मतलब जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, तो इस तरह से कुछ ग्रीन मोल्ड की तरह इन्हें उस कल्चर के अंदर दिखा। एंड आफ्टर that इन्होंने क्या किया कि उन्होंने ऑब्ज़र्व किया कि वो जो मोल्ड है उसके वजह से क्या हो रहा है कि इनकी जो बैक्टीरिया की जो ग्रोथ थी वो कम हो रही है, या तो कम हो रही है या फिर ख़त्म हो रही है। और जिसकी वजह से वो क्या कर रहा था, जिसके अंदर जितने भी जो बैक्टीरियाज थे वो उनको फिनिश कर रहा था, उन्हें किल कर रहा था एक तरीके से, और अपने आसपास तो बैक्टीरिया को ग्रो वो करने ही नहीं दे रहा था। और यहीं से जो है आपका पेनिसिलिन जो है, जो कि एक एंटीबायोटिक है, तो वहाँ से वो प्रिपेयर हुआ या कह सकते हैं वहाँ से वो डिस्कवर्ड हुआ। After that it is very important कि अगर आप माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की बात करते हो तो हमने देखा था कि गुड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं और बैड भी होते हैं। अब बैड कौन से होते हैं, जो कि आपको डिजीजेस कॉज करते हैं, एंड गुड वन is जो आपको डिजीजेस से बचाते हैं। सो, यहाँ पर होता क्या है, जो एंटीबायोटिक होती है बेसिकली वो क्योर करती है आपको बहुत तरह के डिजीज़ से आपको बचाती है। और एंटीबायोटिक जो है, जो आपके पोल्ट्री है, मतलब जो आपके एनिमल्स वगैरह है, अगर कोई एनिमल हस्बेंड्री is there, मतलब कोई गाय भैंसों को पाल रहा है या फिर पोल्ट्री का उनका बिजनेस है, सो फॉर that वो क्या करते हैं, वो उनके खाने में भी एंटीबायोटिक को मिक्सअप कर देते हैं, सो that अगर उन्हें किसी भी तरह का माइक्रोबियल इन्फेक्शन है एनिमल्स को तो वो क्योर हो जाए। और ये बेसिकली कुछ प्लांट्स के ऊपर भी यूज़ किया जाता है antibiotic, that is to control many plant disease की, ताकि प्लांट्स की डिजीजेज से इसको बचाया जा सके। But the very important thing कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कि हमें क्या करना है, एंटीबायोटिक जो है वो सिर्फ डॉक्टर की एडवाइस से ही लेना चाहिए, और आपका जो डॉक्टर होता है वो भी एक क्वालिफाइड डॉक्टर होना चाहिए। And you must complete the course prescribe by the doctor. In case आपको कोई भी किसी भी तरह का डिजीज़ होता है तो उसका जो कोर्स होता है एंटीबायोटिक का, आपको वो पूरा कंप्लीट करना चाहिए, अदरवाइज़ क्या होगा, वो बीमारी वापस से आ जाती है।
सो, उसके बाद हम क्या बोलते हैं, अगर आपको नहीं पता है, किसी ने प्रिस्क्राइब नहीं किया है और आप ऐसे ही मेडिसिन ले लेते हो तो आपके रॉन्ग डोजेस की वजह से क्या हो सकता है, बहुत आपकी जो बॉडी है वो लेस इफ़ेक्टिव रह जाती है और जिसकी वजह से आपको फ्यूचर में काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। And antibiotic taken unnecessary may kill the bacterial bacteria in the body. तो अगर आप क्या करते हो, अननेसेसरी जो है वो आप कोई भी एंटीबायोटिक खा लेते हो तो जो आपके बेनिफिशियल वाले बैक्टीरिया है आपकी बॉडी के अंदर, जो अच्छे वाले बैक्टीरिया है वो भी वो मार देता है, जिससे भी आपको प्रॉब्लम होती है। सो एंटीबायोटिक जो है these were not effective against cold and flu as these are caused by the virus. But अगर आप एंटीबायोटिक जो है वो आपका जुकाम हो जाता है या फिर फ्लू हो जाता है, आप उस टाइम पर अगर एंटीबायोटिक लोगे तो आपको आराम नहीं होगा। And why it is so, because जो आपका कोल्ड है या फ्लू है वो वायरस से होता है, ठीक है।